अब बांडिया मुझे नहीं पता था मैं इतना खुबसूरा लगता हूं क्या बोलती है तू अबे चुप हमने तुझे यहां तेरी खुबसूरती देखने के लिए नहीं बुला इदरा बैग नीचे रख और जो बताया समझ गया ना हां समझ गया क्या समझा बैग नीचे बहुत जिम्मेदारी का काम है कौन सा बैग नीचे रखने का अब चलो बताओ सबसे पहले तुम क्या करोगे सबसे पहले उस गाओं की बस पर चड़ूँगा चड़ूँगा कंड़क्टर को सोगी पत्ती दूँगा बांवे रुपय का टिकेट खरी दूँगा फिर बाकी पर उतरूँगा उतरते ही पूझ लूगा जावेद प्रसाद का घर कहा है जावेद प्रसाद नहीं जैवेद प्रसाद बस ठीक ठीक बाकी काम तो मैं यह चुटकूइम कर डालूँगा वह कैसे मैंने सब कुछ एक पर्चिम लिखके ऐसे जेम में रख लिया है कि अधूब और यहां वह मास्यशी के बेटे का नाम क्या है अरे मरा हुआ जीतू अरे मरा हुआ पोले की कोई जरूरत नहीं सिफ जीतू बोलो काफी है काफी है तुम कौन हो बंडिया तुम जीतू के कान हो मैं मरे हुए जीतू का लंगोटिया यार हूं एक बात बताओ य अरे बैग तोलिते जाओ ओ हो यह बैग भी इतनी भुलककड़े जाहां रखता हूं बही बैग जाती जाती है और सुनो पालतू कुत्ते की तरह सिफ यह बैग देकर मत लौटाना जीतू के बार में जितनी जानकारी मिले सब हासल करके लाना इस फूर सालो क्यों क्यों क्या बात है तो आप हैं जैवेद प्रसाड जी आपको क्या चाहिए मुझे ओलन सोल कंपणी के मालिक ने भेजा है यानि की मरे हुए जीत के पार्टनर ने पैसों का मामला है हां हां आपको कैसे पता तो आप भी भीड़ में खड़े हो जाइए यह घर जलाने के लिए खठा हुए हैं स इतनी हिम्मत भी नहीं कि आत्मत्या कर सकूँ जाए जो आप लोगों करना कर लीजिए जाए आपे नीचे उतर सुबह सुबह बैग उठा के चला पैसे मांगने के लिए और इतना छोटा बैग क्यू लाया बलक्रक क्यू निलाया तुम्हारी तरह हम भी पैसे लेने के किसको आपको मतलब आप इनको पैसा देने आए अब तक क्या मैं चाइनीज बोला था कान में कुछ और सुआ है मास्टर जी कंपनी का दिवाला निकल गया फिर भी मुनाफेम चल रही है तो उस मुनाफे में मरे हुए जीत का जो हिस्सा है न वो इस बैग में है कितना है कित हुआ हुआ है नमस्ते मोहन राव जी का घर यही है ना हाँ क्यों मैं सोच रहा था कि एक बार उनको देख के चला जाओं मैं हुँ मोहन राव ठेख लिया चले या क्या है मैं लंगोटिया-जीतू का मरा हुआ यार हूँ मैं मतलब मरे हुए जीतू का लंगोटिया यार हूँ क्या हूँ था है थि है हई हुहुह हुह अर क्या हूं बेखकुफ तुम्हारा पेज दिला है क्या का मैं लोग कहते हैं ये उस लड़की का गर है पूजा जिसकी साधी मरे हुए जीतू से होने वाली थी खबरदार जो उसका नाम इस घर में लिया तो अच्छा ठीक है चलो नाम नहीं लेते हैं क्या मैं उससे मिल सकता हूं वो यहां नहीं रहती उसे मिलना है तो जाओ उसके पती के घर हम पती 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 कही का पति और कोच अब उसके बारे में एक भी लब्द निकालाना तो चले जीतु लाग खोपाय लोड के बुद्धुगर को है कि अधिए तो बॉए यह तो बॉए यह को नहीं क्या पूछा तुमने यह को नहीं तुम जीतु के क्या लगते हो क्या क्या वह तो तुम्हें पता नहीं है कौन है मैं तुम्हें अभी समझाता हूँ साले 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 जराशिंद साले मशली कांच सुवर की दूम चलिया का मूद साले ढोखेबाच अथी दोस्तीन भाई तूने इतरा बड़ा दोखा दे सालै मैंने तेरी ज़न पिछाए तो कम से कम इक लड मुझे तो बोल सकता था एक पर बोल जो कहां सुनना चाहता हूँ अब लेगरima जान पमिध तरही जो सकता हूँ तो मैं ते अरी बंद बोह बड़्ी भीगों सकता हूँ बोल कल मुझे माफ करना सुस्त एग मेरी इस प्रभी प्रॉब्लम तो समझ अधू ये सब क्या इस पता लगा लिया सब कुछ पता लगा लिया में अपने दिमागा इस्तेमाल करका अपने रखे जाकर दोखर आओ फिर क्या पती पती कहा है था पती बोल कि थूका उसने एक बात तो साफ है कि ससुर दामाज के संबन्द अच्छे नहीं है